रतलाम पुलीस ने रविवार को महाराष्ट की एम्बूलेंस से डोडा चुरा ले जाते हुए दो आरुपियों को पकड़ा है अमित कुमार ने बताया कि मुखबिर की सुचना पर सोजावता फाटे पर एम्बूलेंस को रोप कर जाज की ड्राइवर ने अपना नाम रंजित उम्र 42 वर्ष पीता गंगाराम मोड़के और पास देठे व्यक्ति ने अपना नाम रुपेश उम्र 35 वर्ष पीता लक्षमन दोनों निवासी ग्राम तला थाना तला जीला राइगर महराष्ट बताया एंबुलेंस की तलाशी लेने पर उसमें 42 प्लास्टिक के बोरे मिले जो धागे से पेक थे बोरो को खोल कर चेक करने पर अंदर डोड़ा चुरा भरा मिला बोरे में करीब 17 लाख रुपे का 49 किलो 850 ग्राम डोड़ा चुरा निकला पुलिस ने दोनों आरोपियों के खिलाब NDPS एक्ट के तहत के सदर्ज कर एंबुलेंस को जब्त कर लिया है रतलाम S.P. कुमार ने बताया कि दोनों आरोपियों ने पूछताज में बताया कि वह मनसोर के सितामों से डोड़ा चुरा महराष्ट लेकर जा रहे थे पुलिस डोड़ा चुरा किसे देना था और किसे लिया है इसकी भीजाज कर रही है S.P. के अनुसार पूछताज में अभी तक सामने आया है कि उक्ट दोनों आरोपियों कोरियर बोई के रूप में काम कर रहे हैं डोड़ा चुरा बेचने और खरीदने वाला और कोई है फुर्व में यह दोनों एम्बूलेस से 5-6 बाद महराष्ट डोड़ा चुरा बड़ी मात्रा में ले जा चुके है SP ने बताया कि एम्बूलेस महराष्ट के एक प्राइवेट होस्पिटल में एक प्राइवेट संस्था ने अटेज कर रखी है फिलहाल जाज को लेकर पुलिस ने होस्पिटल का ना मुझागर नहीं किया है एम्बूलेस पर भी रगुनंदन प्रशाद अगरवाल चेरिटेबल ट्रस्ट की सोजन्य से भेट लिखा है एम्बूलेस पर सुनिल तट करे युवा प्रतिष्ठान लिखा होने के साथ राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी तला लिखा है इसके अलावा एम्बूलेस की कांच विंडो पर राष्टवादी कॉंग्रेस के मुखिया शरत पवार महाराष्ट के पुर्वट डिप्टी सीएम अजित पवार राज्य मंत्री महाराष्ट राज्य और मंत्री राइगड आदिती सुनिल तट करे और आमदार विधान परि रहा है जीले में काफी मात्रा में प्राइवेट एम्बूलेंस है जिनकी चेकिंग की जाएगी डोडा चुरा पकड़ने में थाना ओध्योगिक प्रभारी वीडी जोशी सब इस्पेक्टर सत्येंद्र रगुवन शी एसाई अजमेर सिहभूरिया हेट कांस्टेबल नीरच की गोष्णा की है